गुजरात की राजधानी गांधीनगर का एक तहसील माणसा और माणसा में एक गांव है समौ, आबादी है करीब सात हज़ार की, जहां बच्चों को शिक्षण देने के लिए कई पाठशालाएं कार्यरत है। जैसे कि एक है सेठ सी एम हाई स्कूल जो ग्रांटेड है, Sheth Shri R C Shah English medium school है और चार स्कूल जिला प्राथमिक शिक्षण समिति के द्वारा संचालित। समौ प्राथमिक कुमार विद्यालय, समौ हनुमानपुरा प्राथमिक विद्यालय, अंजनपुरा प्राथमिक विद्यालय, समौ प्राथमिक कन्या विद्यालय। आज मैं बात करना चाहती हूँ समौ प्राथमिक कन्या विद्यालय के प्रांगण में स्थित शहीदों के स्मारक की। यह एक ऐतिहासिक भूमि है क्योंकि जहाँ आज स्कूल है वहाँ अंग्रेज शासन के समय में जेल था। वडनगर आनर्त केंद्र के बारह युवाओं ने अंग्रेज शासन का विरोध किया था और उस वक्त इसी प्रांगण में उन बारह युवाओं को फांसी की सज़ा दी गई थी। हमारे उन वीर शहीदों ने अपने देश के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी थी। इन बारह युवाओं में से दो नेता युवाओं के नाम मिल रहे हैं। एक वीर का नाम था श्री मगनलाल भूखनदास जो पाटन के थे और दूसरे वीर का नाम था जेठालाल माधव जी जो विजापुर के थे। आज भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दिल्ली के गैजेट में पेज नंबर 323 पर यह लिखा मिलता है कि 29 नवंबर अठारह में इन वीरों को इस विद्यालय के प्रांगण में, जहां पहले जेल था, फांसी दी गई थी। आज भी समौ कन्या विद्यालय के प्रांगण में कोई भी कार्यक्रम हो, उत्सव हो या महोत्सव हो या कोई भी अधिकारी के द्वारा विद्यालय का दौरा हो, हर कोई इस शहीद स्मारक को अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करके धन्यता महसूस करता है। यहाँ एक बात कहना ज़रूरी है कि कक्षा आठ की सामाजिक विज्ञान के पाठ्यपुस्तक में भी इस बात का जिक्र किया गया है। भारत की आज़ादी की यशोगाथा क्रांतिवीरों के लहू से लिखी गई है। ऐसे ही यह दो क्रांतिवीरों को लाख लाख वंदन। और समूह प्राथमिक कन्या विद्यालय के सरपंच श्री आचार्य श्रीमती कांताबेन चौधरी और पूरा परिवार प्रयत्न कर रहा है इस शहीद स्मारक की ऐतिहासिकता को बनाए रखने का। आभार।